नमस्कार दर्शकों, मैं आर एस अग्निहोत्री आप सबका स्वागत करता हूं। दर्शकों, आज हम बात करेंगे मिथुन राशि वालों के लिए मई का महीना कैसा रहने वाला है, कौन कौन से ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, ग्रहों के राशि परिवर्तन से कौन से क्षेत्रों में क्या बदलाव देखने को मिलेगा। हम बात करेंगे आपके संपूर्ण क्षेत्रों के बारे में, जैसे मई के महीने में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, धन की स्थिति कैसी रहेगी, नौकरी के लिए, व्यापार के लिए, शिक्षा के लिए, संतान के लिए, प्रेम विवाह के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए, कंपटीशन के लिए, भाग्य के लिए, लाभ के लिए, हानि के लिए, विदेश यात्राओं के लिए आदि हम सभी क्षेत्रों के बारे में विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले यह समझिए कि यह फलादेश चंद्र राशि पर आधारित है, नाम राशि के आधार पर भी जान सकते हैं और लग्न राशि के आधार पर भी जान सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मई के महीने में ग्रहों की स्थिति के बारे में। मई के महीने में ग्रहों की स्थिति के बारे में यदि बात करें तो तीन ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। सूर्य पंद्रह मई को राशि परिवर्तन करेंगे और बारहवें भाव में गोचर करेंगे, यहाँ पर ये अच्छे परिणाम नहीं देते हैं। मंगल दस मई से कर्क राशि में गोचर करने वाले हैं धन भाव में, और शुक्र जो है दो मई से मिथुन राशि में आपकी राशि में गोचर करने वाले हैं। तो इन तीन ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। केतु आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे, शनि आपके भाग्य भाव में नवम भाव में गोचर करेंगे और यहाँ पर बहुत अच्छे परिणाम भी देते हैं। वही गुरु, सूर्य, बुध और राहु ये चार ग्रह आपके लाभ भाव में गोचर करेंगे, आय के भाव में गोचर करेंगे और यहाँ पर सारे ग्रह अच्छे परिणाम देने का काम करते हैं। लेकिन गुरु के साथ राहु चांडाल दोष भी बना रहे हैं, बुध के साथ राहु जड़ दोष भी बना रहे हैं और सूर्य के साथ राहु सूर्य ग्रहण दोष भी बना रहे हैं। लेकिन यहाँ पर चारों ग्रह बली हो जाते हैं, इस कारण से यहाँ पर अच्छे और बुरे दोनों ही प्रकार के फल देखने को मिलेंगे। वही शुक्र जो है आप अपनी ही राशि वृषभ राशि में बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं, जो कि दो मई से ये आपकी राशि मिथुन राशि में गोचर करने वाले हैं। और मंगल जो है आपकी राशि को छोड़ करके चौथे नंबर की राशि कर्क राशि धन भाव में गोचर करने वाले हैं। तो ये ग्रहों की स्थिति है। अब हम जान लेते हैं कि इन ग्रहों का प्रभाव आपके ऊपर कैसा रहने वाला है, क्या बदलाव देखने को मिलेंगे। हम बात कर रहे हैं मिथुन राशि वालों के बारे में, और मिथुन राशि के स्वामी होते हैं बुध। बुध जो है लगन के मालिक है और सुख के मालिक है, और ये गोचर कर रहे हैं लाभ भाव में। वैसे तो लाभ भाव में सभी ग्रह अच्छे परिणाम देने का काम करते हैं, लेकिन ये राहु के साथ बैठे हुए हैं तो पूर्ण रूप से लाभ नहीं दे पाएंगे, क्योंकि जड़ दोष है, बुद्धि भ्रमित दोष बन रहा है, तो कहीं ना कहीं डिसीजन लेने में थोड़ी समस्याएं आपको रह सकती है। और मंगल भी दस तारीख तक रहेंगे तो कई बार जल्दीबाजी में गलत डिसीजन भी दिलवा देते हैं, इसलिए विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। स्वास्थ्य पर भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, कॉन्फिडेंस आपका बहुत अच्छा रहेगा। और मंगल जो है कई बार जल्दीबाजी में कोई भी कार्य को खराब करने का काम भी करते हैं मिथुन राशि में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। मंगल जो है आपकी राशि से छोड़ करके ये धन भाव में नीच राशि में गोचर करने वाले हैं और ये गोचर करेंगे दस मई से। तो मंगल जो है धन भाव में अच्छे परिणाम नहीं देते हैं और यहाँ पर नीच राशि में भी गोचर करेंगे तो आपके कुटुंब परिवार में विवाद हो सकता है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, धन हानि हो सकती है, चोट चपेट लगने की संभावनाएं हो सकती हैं, ईगो आपका बढ़ सकता है और वाणी को संभाल करके बोलने की जरूरत रहेगी, नहीं शत्रु पैदा हो जाएंगे। तो ये सारे चीजों पर विशेष रूप से आपको जो है अप्लाई करना है, ध्यान रखना है, नहीं तो नुकसान हो सकता है। तो मंगल की स्थिति जो है आपकी जन्म कुंडली में, गोचर कुंडली में अच्छी नहीं रहने वाली है। दस तारीख के बाद कहीं ना कहीं कुटुंब परिवार में विवाद करवाने का काम करेंगे, धन खर्चे खूब करवाएंगे। तो वही यदि हम बात करें तो बुध जो है लाभ भाव में अच्छे परिणाम देते हैं, स्वाभाविक है, मन की इच्छाओं को पूरा करने का काम करेंगे, लेकिन थोड़ा विलंब से काम होगा क्योंकि बुध जो है राहु के साथ बैठे हुए हैं। हालांकि शुभ ग्रह जो है गुरु भी विराजमान है और सूर्य भी विराजमान है, तो बुध को बल मिलेगा, इसलिए यहाँ पर ज्यादा नकारात्मक परिणाम देखने को नहीं मिलेंगे। तो भूमि भवन प्रॉपर्टी और मकान के भी मालिक है, भूमि भवन प्रॉपर्टी के योग बनेंगे। और यदि आप खरीद रहे हो, चाहे मकान खरीदो, चाहे आप प्रॉपर्टी खरीदो, चाहे वाहन खरीदो, तो पहले अच्छे से जांच पड़ताल कर लें, क्योंकि राहु के साथ कई बार जो है नुकसान भी हो जाता है। यहाँ पर योग तो अच्छे बन रहे हैं, लेकिन आपको अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लेना है, उसके बाद ही आपको क्रय करना है। तो भूमि भवन प्रॉपर्टी के मालिक भी हैं आपके बुध, और आपके स्वास्थ्य के भी मालिक है, कॉन्फिडेंस के भी मालिक है, और लाभ भाव में अच्छे भाव में गोचर कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको लाभ देने का काम करेंगे, लेकिन आपको सतर्कता जरूर जो है बरतनी चाहिए, ये आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। और ये लक्ष्मी योग भी बन जाता है, जब लगन का मालिक लाभ भाव में गोचर करे तो मन की इच्छाओं को पूरा कर देता है, तो आपकी इच्छाओं को पूरा करने का भी काम यहाँ पर बुध महाराज करने वाले हैं। वही यदि हम बात करें धन के बारे में, तो धन भाव में मंगल का गोचर रहेगा दस तारीख के बाद, तो धन खूब खर्च होगा और कुटुंब परिवार में विवाद भी होगा, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है।
वहीं यदि हम बात करें आपके तीसरे भाव के मालिक के बारे में, तीसरे भाव के जो मालिक है वो आपके सूर्य है और सूर्य जो है एकादश भाव में उच्च राशि में गोचर कर रहे हैं। जब सूर्य उच्च राशि में गोचर करते हैं और स्थान फल भी उनको मिल रहा है, इस कारण से राहु यहाँ पर ज्यादा बुरा प्रभाव नहीं दे पाएगा। तो बल पराक्रम में वृद्धि करने का काम यहाँ पर सूर्य करेंगे, कम्युनिकेशन के क्षेत्र में लाभ पहुंचाने का काम करेंगे, यात्राओं से आपको लाभ होगा और धन के स्रोत आपके पैदा होंगे, धन आगमन होगा। वहीं यदि हम बात करें आपके चौथे भाव के बारे में, तो चौथे भाव के मालिक बुध हैं, भूमि भवन प्रॉपर्टी के योग बनाने का काम करेंगे, लेकिन आपको सतर्कता से कार्य करना है। वहीं यदि पंचमेश के बारे में बात करें तो पंचम भाव में केतु विराजमान है और केतु पंचम भाव में मिले जुले फल देने का काम करते हैं। पंचम भाव के जो मालिक है वो शुक्र है और बारहवें भाव में ये अपनी ही राशि में गोचर कर रहे हैं। ये रहेंगे दो तारीख तक और दो तारीख को ही ये लगन भाव में आ जाएंगे आपकी राशि पर। तो केंद्र त्रिकोण राजयोग बनेगा, जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। यहाँ पर यदि देखा जाए तो शिक्षा के लिए समय अच्छा रहेगा, प्रेम विवाह के लिए समय अच्छा रहेगा, संतान के लिए समय अच्छा रहेगा, फाइनेंशियल स्थितियों के लिए समय ये आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। तो शुक्र आपको जबरदस्त लाभ देने का काम करेंगे और शुक्र की सप्तम दृष्टि सप्तम भाव में पड़ेगी तो वैवाहिक जीवन भी आपका बढ़िया रहने वाला है। वही यदि हम बात करें आपके छठे भाव के मालिक के बारे में, छठे भाव के जो मालिक है वो मंगल है और मंगल लाभ के भी मालिक है, लाभेश भी है और ये लगन भाव में गोचर करेंगे, दस तारीख तक जबरदस्त लाभ देने का काम करेंगे। और ये बहुत अच्छी स्थिति बन रही है कि आपकी राशि के स्वामी बुध, लगन के मालिक बुध जो है लाभ भाव में गोचर कर रहे हैं और लाभेश जो है लगन भाव में गोचर कर रहे हैं। ये परिवर्तन राजयोग बन गया, जबरदस्त लाभ देने का काम करेंगे यहाँ पर और मंगल दस तारीख तक जबरदस्त लाभ देंगे, हर कार्यों में आपको सफलता देखने को मिलेगी। तो ये बहुत अच्छी स्थिति है, मंगल और बुध का राशि परिवर्तन जो हो रहा है ये बहुत अच्छी स्थिति है, धन के लिए जो है बहुत अच्छा है। वही यदि हम बात करें तो यहाँ से मंगल जो छठे भाव के मालिक है तो यहाँ से हम देखते हैं रोग के बारे में, रोगों को दूर करेंगे। ऋण के बारे में तो ऋणों को समाप्त करने का काम करेंगे, कर्जों को समाप्त करेंगे, कंपटीशन में सफलता दिलाने का काम करेंगे, शत्रुओं को परास्त करने का काम करेंगे। तो मंगल की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन ये दस तारीख तक ही रहेगी। दस तारीख के बाद ये नीच राशि में गोचर करेंगे तो फिर ये अच्छे परिणाम नहीं देंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद यदि हम बात करें सप्तमेश के बारे में, सप्तम भाव के जो मालिक है वो गुरु है और गुरु आपके कैरियर के भी मालिक है, दोनों ही भाव के मालिक है। और ये जो है कारक भाव में, यहाँ पर गुरु कारक माने जाते हैं और मित्र के घर में मेष राशि में गोचर कर रहे हैं, तो ये समझ जाइए करियर में जो है बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। नौकरी में चेंजेस हो सकती है या प्रमोशन भी आपको मिल सकता है, क्योंकि राहु के साथ जब भी गुरु की स्थिति बनती है तो प्रमोशन भी मिलता है, या तो जहां पर आप ट्रांसफर चाहते हैं तो योग बन सकता है। नौकरी में सैलरी वृद्धि भी हो सकती है। कई सारे क्षेत्रों में यहाँ पर लाभ देखने को आपको मिलेंगे। वैवाहिक जीवन भी आपका बहुत अच्छा रहेगा। दैनिक आय में वृद्धि भी यहाँ पर करने का काम करेंगे और पार्टनरशिप में भी आपको लाभ मिलेगा। चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यापार कर रहे हो, चाहे व्यवसाय कर रहे हो, सभी क्षेत्रों में लाभ देखने को मिलेगा। वहीं यदि हम बात करें आपके अष्टम भाव के मालिक के बारे में, अष्टमेश आपके बनते शनि और शनि आपके भाग्येश भी हैं, भाग्य भाव में विराजमान है, भाग्य का आपको साथ मिलने वाला है। जो आपके काम विलंबता के कारण रुके थे, काम नहीं हो रहे थे, अटक रहे थे, वो आपके कार्य जो है बनने लग जाएंगे और ससुराल पक्ष से भी लाभ देखने को मिलेगा। तो शनि की स्थिति आपकी जन्म पत्रिका में, गोचर कुंडली में बहुत अच्छी है, आप लाभ ले सकते हैं। कैरियर आपका बहुत अच्छा रहेगा और मंगल आपके जो है लाभ के मालिक है, परिवर्तन राजयोग में है, तो ये भी आपको जबरदस्त लाभ देने का काम करेंगे। राहु लाभ भाव में बहुत अच्छे परिणाम देते हैं, अचानक बड़ा लाभ देने का काम करेंगे, किस्मत को पलटाने का भी काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर राहु का भी अच्छा माना जाता है और सूर्य भी यहाँ पर जो है बहुत अच्छे माने जाते हैं और उच्च राशि में गोचर कर रहे हैं और ये पंद्रह तारीख तक यहाँ पर रहेंगे। तो पंद्रह तारीख तक की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी और दस तारीख तक मंगल भी आपको जबरदस्त लाभ देने का काम करेंगे। सूर्य उसके बाद पंद्रह तारीख के बाद जब बारहवें भाव में गोचर करेंगे तो नुकसान करने का काम करेंगे। बल पराक्रम में, यात्राओं में आपको नुकसान होगा, भाई बहनों के साथ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। इसलिए जो है पंद्रह तारीख तक आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। उसके बाद आपको ध्यान रखना है, सूर्य का उपाय करना है, सूर्य को जल देना है। वही यदि हम बात करें तो बुध भी यहाँ पर अच्छे परिणाम देते हैं, गुरु भी अच्छे परिणाम देते हैं। शुक्र आपके बारहवें भाव में अच्छे परिणाम देने का काम करते हैं, भोग विलास में वृद्धि करने का काम करते हैं, लेकिन ये दो तारीख के बाद आपकी राशि में आ जाएंगे और यहाँ पर भी अच्छे परिणाम देने वाले हैं पूरे महीने, क्योंकि यहाँ पर केंद्र त्रिकोण राजयोग बन रहा है, तो राजयोग का फल आपको शुक्र भी देने वाले हैं। भौतिक सुखों में वृद्धि करने का काम करेंगे, लग्जरीज लाइफ देने का काम करेंगे, भूमि, भवन, प्रॉपर्टी, मकान और वाहन का योग बनाने का काम यहाँ पर शुक्र करने वाले हैं। तो शुक्र की स्थिति भी आपके लिए बेहतर है, बहुत अच्छी है और लाभ ले सकते हैं। तो यदि कुल मिलाकर के यदि हम बात करें मिथुन राशि वालों के लिए मई का महीना बहुत ही शानदार रहने वाला है। आप परिवर्तन जो है देख सकते हैं, अच्छी स्थिति है और लाभ ले सकते हैं। तो दर्शकों आज बस इतना ही, धन्यवाद।
यदि आप अपनी कुंडली का विश्लेषण घर बैठे करवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर से संपर्क करें। साधारण फीस जमा करके आप अपने कुंडली का विश्लेषण फोन के माध्यम से घर बैठे ही करवा सकते हैं और जान सकते हैं अपने भूत, भविष्य और वर्तमान के बारे में।
धन्यवाद। WhatsApp number nine four seven nine eight nine three nine.